दोस्तों लास्ट संडे को मैंने दो केस बाय किए थे, एक Johnnie Walker Red Label का जो कि आप इस वीडियो में देख रहे हो, और एक केस बाय किया था ब्लेंडर्स प्राइड रिजर्व कलेक्शन का, जिसका मैं ऑलरेडी अनबॉक्सिंग और रिव्यू कर चुका हूं। तो आज मैं अनबॉक्सिंग करूंगा Johnnie Walker Red Label की। अब भाई कई लोग बोलेंगे कि मैं इतने केस क्यों बाय कर रहा हूं, इसके पीछे रीज़न ये है कि भाई मेरी कंजप्शन है। कंजप्शन इन द सेंस ये नहीं है कि मैं डेली रोज़ एक बोतल पीता हूं। भाई मेरे घर पे आना जाना लगा रहता है मेरे फ्रेंड्स का, या फिर मैं कभी ना कभी किसी को गिफ्ट करता रहता हूं, तो मेरी जो है कंजप्शन लगी रहती है। तो अगर मैं एक एक बोतल वाइन शॉप से बाय करता हूं तो मुझे भाई बहुत ज़्यादा महंगा पड़ता है, तो इसीलिए मैं सीधा केस ही बाय करता हूं। तो आज इस वीडियो में मैं इसकी अनबॉक्सिंग करूंगा और इसके प्राइस के बारे में बताऊंगा कि किस प्राइस रेंज में ये मुझे मिला है। तो दोस्तों ये है case Johnnie Walker Red Label का। सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि भाई बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्ट है केस इसका, काफ़ी ज़्यादा छोटा है। यहाँ पे बैक साइड के ऊपर इसकी बैच नंबर वगैरह, मैन्युफैक्चरिंग डेट और कब ये इंपोर्ट हुआ था, ये सारा मेंशन है। केस के अंदर जैसे कि मैं हमेशा बोलता हूँ बारह बोतल होती हैं, ट्वेल्व बोतल्स होती हैं। तो जल्दी से अब अनबॉक्स करते हैं अपने बॉक्स को। दोस्तों केस की अनबॉक्सिंग करने के पीछे मेरा मोटिव ये होता है कि अगर किसी के घर में मैरिज है या फिर किसी के घर में फंक्शन है तो उसको एक आइडिया हो जाता है कि कितने का केस हमें ये मिलेगा। तो ये केस मैंने लुधियाना पंजाब से बाय किया था ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड का। जी हाँ, बारह हज़ार पाँच सौ रुपये का ये केस मुझे पड़ा है। तो नियर अबाउट one thousand fifty rupees की ईच बोतल मुझे मिली है। अगर तो मैं सिंगल बॉटल बाय करता हूँ किसी वाइन शॉप से तो वो सेवनटीन हंड्रेड से लेके एटीन हंड्रेड की मुझे चार्ज करती है। यही रीज़न है कि मैं केस बाय करना प्रेफर करता हूँ, क्योंकि भाई मेरा एक केस एक महीना चलता है, सारी पी नहीं जाता भाई। आ, कभी कोई घर पे गेस्ट आ जाता है या फिर कभी कोई फ्रेंड्स बोलते हैं, आ, उनको गिफ्ट भी करनी पड़ती है। तो इसलिए मेरे बजट में जो है वाइन शॉप से सिंगल सिंगल बॉटल लेना नहीं बैठती, इसीलिए मैं प्रेफर करता हूँ केस बाय करना। दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियोस अच्छी लगे, अगर आपको लगे कि ये इन्फॉर्मेटिव है, अगर किसी के घर में मैरिज है या फिर किसी के घर में फंक्शन है तो प्लीज़ उसके साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो ये थी आज की वीडियो, जल्द मिलेंगे नई वीडियो के साथ। टिल then cheers, पियो और जियो।